हेलो एवरीवन, ये वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज हम डिस्कस करेंगे staad pro में एरर्स एंड वार्निंग्स के बारे में। तो मैं एक न्यू प्रोजेक्ट स्पेस एरर नाम से लेता हूँ और मीटर और किलोमीटर यूनिट्स है उसकी, और हाँ यहाँ पे है आपका ऐड बीम हमने सेलेक्ट किया, फिनिश। मैंने एक बीम बनाया, उस पर मैंने सपोर्ट लगाई, उसके ऊपर मैंने लोड लगाया, डेड लोड, सेल्फ वेट लगा दिया मैंने, केवल सेल्फ वेट। और उसके बाद हम इसको एनालाइज करेंगे। तो मैंने फिर यहाँ पे एनालाइज किया, तो देखिए एक एरर आ रहा है यहाँ पे। तो एरर के लिए आप क्या करेंगे, जब भी एक एरर आ रहा है, वार्निंग आ रहा है, नोट्स आ रहे हैं, इन तीनों को देखना है। तो नोट्स तो जीरो है, ठीक है, एरर और एक वार्निंग है। तो हम यहाँ पे आउटपुट फाइल पे क्लिक करेंगे, यहाँ डन करेंगे तो एक आउटपुट फाइल ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे देखिए वार्निंग है और यहाँ पे आपका एरर है। सबसे पहले वार्निंग को पढ़ते हैं हम, क्या कह रहा है, warning all degree of freedom fixed, STAAD will infinite similarly release movement X at first joint entered. Warning ये बता रहा है कि जो हमने दोनों जॉइंट्स पर सपोर्ट लगाई है वो फिक्स है, यानी कि एक सपोर्ट पर आपके सिक्स डिग्री ऑफ फ्रीडम होते हैं। अगर आपके फिक्स सपोर्ट है तो इसका मतलब वो फिक्स हो गया है सिक्स डिग्री में, यानी कि वो सिक्स मूवमेंट्स उसकी फिक्स हो गई है, मूवमेंट नहीं करेगा सिक्स डायरेक्शन में, तो इसलिए वहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम आपकी फिक्स हो गई है। वो बता रहा है आपको, वार्निंग दे रहा है कि फिक्स है, तो हमें इस वार्निंग से कोई लेना देना नहीं है। सेकंड, हम एरर पे क्लिक करते हैं, एरर, तो यहाँ पे एक एरर है, density not provide, self weight command not work, ignore. Self weight का मतलब क्या होता है? सेल्फ वेट अगर किसी हमें किसी एलिमेंट का सेल्फ वेट निकालना है तो हमें डेंसिटी और मल्टीप्लाई बाय उसका वॉल्यूम, जब ही होगा हमारे पास सेल्फ वेट, ठीक है। वॉल्यूम यानी कि लेंथ, विड्थ और डेप्थ, डेंसिटी मतलब कि मटेरियल। तो हमारे पास ना ही हमने इसको ये दिया है कि इसका साइज क्या होगा, क्रॉस सेक्शन, लेंथ तो हमें पता है, लेंथ तो हमें पता है, लेकिन हमें ये नहीं पता इसका क्रॉस सेक्शन क्या होगा, ठीक है। तो हमें क्रॉस सेक्शन नहीं पता, विड्थ और डेप्थ नहीं पता, तो फिर वो वेट कैसे निकालेगा और सेल्फ वेट कैसे लगाएगा, ठीक है। ऐसे दे देते हैं हम। तो प्रॉपर्टी में जाएंगे और डिफाइन, ये तो पता है आपका प्रॉपर्टी देना, लेकिन ये एरर आए तो इस तरह से होता है। यानी आपने पूरी बिल्डिंग बनाई है, सबको पता है प्रॉपर्टी तो देनी है, लेकिन कोई मेंबर अगर रह जाता है बिना प्रॉपर्टी का तो ये एरर आता है। तो हमने यहाँ पे कोई साइज़ दे दिया, देखिए मटेरियल ऑटोमेटिक यहाँ पे हम ले लेंगे, कोई सा भी ऐड करेंगे, इसका मतलब हमारे को डेंसिटी भी इसकी मिल जाएगी। अब एनालाइज करते हैं। अब दो एरर, हमने क्रॉस सेक्शन भी दे दिया, मटेरियल भी दे दिया, उसके बाद भी दो एरर, कोई बात नहीं, अच्छी बात है। हम इसको डन करते हैं यहाँ पे। आउटपुट फर्स्ट वार्निंग तो वही है आपकी, आपको पता है। एरर देखते हैं क्या है। एरर, एरर में ये कह रहा है कि finish command, sorry finish command not given. अब ये फिनिश कमांड क्या होता है ये बताते हैं हम। किसी भी चीज़ को staad pro में एनालाइज करने के लिए किसी भी स्ट्रक्चर को एक बार आपको ये स्टेप करना होता है, या एनालाइज एंड प्रिंट पे करना होता है। और यहाँ पे जो पहला टैब है आपका ये परफॉर्म एनालिसिस, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। नो प्रिंट का मतलब है अगर आप मैं इस पर क्लिक करता हूँ और फिर उसके बाद ऐड करता हूँ तो यानी कि इसका डाटा, कोई भी डाटा इस बीम का आउटपुट फाइल में नहीं आएगा। ये आप आउटपुट फाइल आपकी कहाँ है, ये रही staad pro एडिटर के बगल में, ठीक है। अगर मैं ये चूज़ करता हूँ तो कोई डाटा नहीं आएगा, नो डाटा। अगर मैं चूज़ करता हूँ लोड डाटा तो लोड डाटा आएगा। अगर मैं चूज़ करता हूँ स्टैटिक तो स्टैटिक एनालिसिस का डाटा आएगा। अगर मैं चूज़ करता हूँ स्टैटिक लोड तो स्टैटिक लोड के बारे में इस आउटपुट के अंदर आएगा। अगर मैं चेक करता हूँ, क्लिक करता हूँ मोड शेप, तो मोड शेप जो डायनेमिक एनालिसिस है। अगर मैं बोथ करता हूँ तो स्टैटिक प्लस बोथ। ऑल पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यानी कि ऑल पे सारी चीज़ें आउटपुट के अंदर आएगी, इसलिए हम हमेशा ऑल करते हैं, ठीक है। तो ऑल पे क्लिक किया, ऐड किया, यही फिनिश कमांड बोलते हैं। एनालाइज करेंगे तो ये एरर भी चला जाएगा। देखिए नोट्स जीरो, वार्निंग तो आपको एक बता दी, फिक्स ऑल ही बता रहा है, और एरर जीरो हो गए, ठीक है। अब इसका बेंडिंग में डायग्राम, शियर फोर्स डायग्राम आप देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं इस स्ट्रक्चर को डिलीट करता हूँ और एक और स्ट्रक्चर बनाता हूँ, उसमें आप देखना फिर एक एरर आएगा। ट्रांसलेट टूल से Z में इसको मैं ट्रांसलेट कर देता हूँ। ये एक फ्रेम है, ठीक है। इसके ऊपर मैं बनाता हूँ स्लैब, यहाँ से बनती है स्लैब प्लेट यानी कि, ठीक। अब मैं देता हूँ प्लेट को थिकनेस, प्रॉपर्टी में थिकनेस मैंने दे दी 200 mm और असाइन टू व्यू अप्लाई कर दिया, ठीक है। सपोर्ट भी लगानी होगी मुझे, सपोर्ट मैंने लगा दी। लोड लगाना होगा, जो सेल्फ वेट है वही इसको अप्लाई कर देते हैं। अब एनालाइज करते हैं। प्रिंट ऑल हमने लिया हुआ है पहले से। एट वार्निंग, चलिए देखते हैं एट वार्निंग क्या है हमारी। ये आपकी एट वार्निंग आ रही है।
Elastic modulus of member one two three four and elastic modulus of element. ठीक है, इलास्टिक मॉडुलस कब आता है? जब हम उसको मटेरियल डिफाइन करते हैं। क्या हमने बताया कि प्लेट कंक्रीट की है? नहीं। क्या हमने जो बीम्स है उनको बताया? नहीं। तो इसलिए आठ एरर, चार बीम्स के एरर और आपके प्लेट के एरर। मैं क्या करता हूँ, बीम्स को डिलीट कर देता हूँ, बीम्स की ज़रूरत ही नहीं है। अब एनालाइज करता हूँ तो चार बीम के एरर हमारे चले जाएंगे क्या? ज़ीरो। ठीक है, ये डन हो गया। अब देखिए एक एरर और आता है। मैंने क्या किया, इस प्लेट को राइट क्लिक करके मैश किया, क्वाड्रिलेटरल मैश। मैश होता है इसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करना है। अब मैं इसको एनालाइज करता हूँ, एरर कभी कभी देखिए अभी मैंने एनालाइज किया तो नहीं आया, लेकिन कभी कभी एरर आता है। उम्मीद थी मुझे आएगा, नहीं आया। होता क्या है, जो हमने सेल्फ वेट दिया था, ये जो सेल्फ वेट हमने दिया था, अच्छा हमने सेल्फ वेट असाइन नहीं हुआ है क्योंकि हमने वो डिलीट कर दिए थे मेंबर्स। होता क्या है कि हमारे पास ये प्लेट है, इस प्लेट को अगर मैं सेल्फ वेट दूं, उसके बाद मैं इसको मैश करूं और एनालाइज करता हूं तो हो गया। होता क्या है कभी-कभी कि मैंने सेल्फ वेट अप्लाई किस पे किया था, प्लेट नंबर वन पे। शिफ्ट पी से प्लेट नंबर आ जाती है, तो प्लेट नंबर वन कहाँ पे है चेक करते हैं, सिक्स से स्टार्ट है, प्लेट नंबर वन नहीं है इसमें, या हम मान सकते हैं कि प्लेट नंबर सिक्स पे। जब हमने लोड अप्लाई किया था तो ये हमने किया था प्लेट एक प्लेट पे, और जब हम इसको मैशिंग कर देते हैं तो हो जाती हैं बहुत सारी प्लेट, तो एक एरर आता है इलास्टिक मॉडुलस का, तो आपको दोबारा से सेल्फ वेट दे देना है। भाई यही एरर था आपका, जो नहीं आया बाई चांस नहीं आता, कभी आया था, स्टैट में दिक्कत है, समझ गए ना आप। देखिए दोबारा से कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, इस प्लेट का नंबर क्या है फाइव, तो इस सेल्फ वेट मैंने किसको दिया था, प्लेट नंबर फाइव को, और जब मैंने मैश किया तो इस पर प्लेट बहुत सारी आ गई है ना, और जब प्लेट बहुत सारी आ गई है तो फाइव को ही प्रॉपर्टी मिली हुई है, इसलिए वो एरर आता है। ठीक है, तो ये तो staad pro की वार्निंग्स एंड एरर्स। आगे भी आपको कोई हेल्प चाहिए हो तो कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you.